तीसरे दिन भी Gadar 2 के सामने दूर दूर तक नहीं टिक पाई Akshay kumar की film oh my God 2। Gadar 2 के तूफान ने Akshay kumar की फिल्म ओ माय गॉड 2 को खदेड़ के रख दिया। जी हां दोस्तों, बॉक्स ऑफिस पर ऐसा चला तारा सिंह और सकीना का जादू कि तीसरे दिन तो बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ का आंकड़ा तो पार करना ही था। वहीं फिल्म में Sunny Deol ने जिस तरीके से पाकिस्तान की धज्जियां उड़ाई है, उससे पाकिस्तान की रूह कांप गई है। जी हाँ दोस्तों, इन दिनों Sunny Deol के फैंस का जादू देखते ही बन रहा है। Sunny Deol और अमीषा पटेल की जोड़ी एक बार फिर से सकीना और तारा सिंह के रोल में बवाल मचा रही है। वहीं दोनों फिल्म Gadar 2 के जरिए बड़े पर्दे पर 22 साल बाद लौटे हैं और आपको जान के हैरानी होगी कि इनको देखने के लिए लोग भारी मात्रा में ट्रैक्टर पर चढ़कर पहुंच रहे हैं। वहीं हर दिन फिल्म की कमाई में भारी मात्रा में इजाफा हो रहा है। साथ ही रिलीज होने के बाद से अब तक फिल्म का एक भी शो खाली नहीं रहा है। वहीं जो लोग इस फिल्म को देखकर सिनेमा हॉल से लौट रहे हैं, उनके चेहरे पर एक अलग ही देशभक्ति का जोश नजर आ रहा है। फिल्म में Sunny Deol की भारी भरकम आवाज और ताबड़तोड़ एक्शन के साथ मजेदार गानों ने दर्शकों को एक बार फिर से नब्बे के दशक की याद दिला दी है। ऊपर से पाकिस्तान को झकझोर देने वाले डायलॉग और Sunny Deol का आइकॉनिक हेडपंप सीन ने तो फिल्म में चार चांद लगा दिए हैं। इसी के चलते जहां फिल्म ने ओपनिंग Box Office Collection में 40 करोड़ की ताबड़तोड़ कमाई की थी, वहीं दूसरे दिन फिल्म ने इससे भी दमदार 43 करोड़ की बॉक्स ऑफिस पर कमाई की थी। और अब इस फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन का आंकड़ा सामने आ चुका है। Gadar 2 को लेकर फैंस के अंदर इतना क्रेज है कि तीन दिनों में 100 करोड़ के क्लब में एंट्री लेना फिल्म के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। हालांकि दो दिनों में फिल्म ने तिरासी करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था। अब इसके तीसरे दिन की कमाई का आंकड़ा सामने आ चुका है। आपको जान के हैरानी होगी कि इस फिल्म ने पिछले दो दिनों से ज्यादा तीसरे दिन 48 करोड़ रुपए की भारी भरकम कमाई की है और संडे का भरपूर फायदा उठाया है। रविवार के चलते इस फिल्म को देखने के लिए भारी मात्रा में लोग सिनेमा घरों में पहुंचे और इस फिल्म के रात के एक बजे तक के शोज पूरी तरीके से एडवांस बुक हो चुके हैं। ऐसे में Gadar 2 का तीन दिनों का कलेक्शन जो सामने आया वो करीबन एक सौ इकतीस करोड़ रुपए है। इस हिसाब से Sunny Deol ने इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म पठान को भी पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि पठान ने अपने रिलीज के तीसरे दिन चालीस करोड़ रुपए की कमाई की थी। वहीं इसके साथ बॉलीवुड के सुपरस्टार Akshay kumar की फिल्म ओ माय गॉड 2 भी रिलीज हुई, जिसको Sunny Deol ने बुरे तरीके से पछाड़ दिया है। ओ my God 2 box office पर तीन दिनों में मात्र पैंतीस करोड़ रुपए की कमाई ही कर पाई है। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि Sunny Deol का स्टारडम अभी भी बॉलीवुड में कायम है। आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।